3,72,000 रुपे की spelling क्या होती है और 3,72,000 रुपे को check पर लिखने का सई तरीका क्या होता है यह हम आज इस वीडियो में सीखेंगे 3,72,000 रुपे को इंग्लीश में हम 3,72,000 रुपीज कहते हैं और अगर हम account पे check देना चाते हैं तो check के सबसे उपर corner में हम account पे only लिखेंगे फिर जहाँ पर पर ABC name लिखा हुआ है वहाँ पर आप उस person या company का name लिखेंगे जिसे आप check दे रहे हैं नीचे आप लिखेंगे 3,72,000 रुपीज only और इसके spelling होती है ती एच आर डबल ए त्री एल एक एच लैक से वी एंटी वाइ सेवेंटी ती डबल ओ टू ती एच ओ यू एस एंडी थाउजन आर यू वी डबल एस रुपीज ओ एनल वाइ only और उसके नीचे 3,72,000 रुपे मातर लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप हिंदी या इंगलिश किसी एक भाशा में ही चेक भरें और आइट एंड साइड में जो बॉक्स दिया हुआ है उसमें 3,72,000 रुपे को अंकों में लिखना है जिसके लिखने का तरीका है तीन, साथ, दो, फिर त चैनल को सिब्सक्राइब करें अगर आपको हमारा परियास पसंद आया है तो हमारी मीडियो को लाइक करें आपकी लाइक हमारे लिए बहुत माइने रखते हैं